अगर आप मंत्र जाप में विश्वास रखते हैं तो एक बात समझना बहुत ज़रूरी है आपके लिए। पहली बात कि मंत्र तब बनता है जब उसकी चार्जिंग कोई कर देता है, नहीं तो किताबों में भरे पड़े हैं मंत्र जिनको कविता कहते हैं, मंत्र नहीं कहते हैं। चार्ज हो जाए तो मंत्र बन जाता है। मंत्र बोलने से होता क्या है? हम जब बोलते हैं मंत्र तो हमारे होंठों के आगे उसकी वाइब्रेशन बनती है, जिसको ध्वनि तरंगें कहते हैं। तो हमारे सांस के साथ वो अंदर चली जाती हैं हमारे, जिसको मंत्र शक्ति कहते हैं। तो अगर किसी दूसरे से आप मंत्र जाप करा रहे हैं, जैसे घरों में आम तौर पर हो रहा है, दुर्गा सप्तशती का पाठ कोई कर रहा है, कोई महामृत्युंजय का पाठ कर रहा है, कोई गायत्री का अनुष्ठान कर रहा है, उससे आपके शरीर को ऊर्जा नहीं मिल रही है। जब तक आप खुद अपने मुंह से मंत्र नहीं बोलेंगे तब तक ध्वनि तरंगें नहीं बनेंगी और वो तरंगें आपके अंदर नहीं जाएंगी। अगर आपको माला भी फेरने का शौक़ है तो माला का अर्थ भी समझ लीजिए। माला अंगूठे और मध्यमा उंगली के साथ जिस तरह मन के घुमाए जाते हैं, एक्यूप्रेशर में मध्यमा उंगली और अंगूठे को दबाने से जो तरंग उठती है वो सीधी दिल तक जाती है। इसलिए माला फेरने से भगवान को कुछ नहीं देते आप, भगवान को याद भी नहीं करते हैं आप। दरअसल आप एक अपने दिल को मजबूत रखने के लिए उसको बार-बार तरंगें दे रहे हैं। तो जो भी कर रहे हैं आप उस पर विचार करें। मंत्र जाप करना है खुद करें, माला जाप करना है तो फिर ये समझ कर करें कि हम एक्यूप्रेशर की एक्सरसाइज कर रहे हैं। इस पर विचार कीजिए।